Hello everyone, welcome to Nikhaar fashion villa. तो देखिए, पिछली वीडियो में मैंने आपको इस कुर्ती की cutting बताई थी Raja Rani coaching स्टाइल से, और आज मैं इसकी stitching बताने वाली हूँ। तो अगर आपने cutting का वीडियो नहीं देखा है तो उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक डाल दूँगी। और अभी देखिए, हम ये कुर्ती का नेक बनाएंगे। तो नेक के लिए ये मैंने पेपर पेस्टिंग लिया है, जिसकी लंबाई मैंने पंद्रह इंच रखा है, ये देखिए, और चौड़ाई जो है मैंने वो दस इंच रखा है, यानी कि डबल फोल्ड है तो पाँच इंच लिया है, ये देखिए। और अभी हम अपने गले की मार्किंग करेंगे। तो हम गले की ब्रॉडनेस जो है वो साढ़े तीन इंच ले रहे हैं। इस तरीके से साढ़े तीन इंच पर ऊपर एक मार्किंग करेंगे। और गले की डीपनेस जो है मैं वो साढ़े सात इंच ले रही हूँ, ऊपर से हाफ इंच छोड़ के, हाफ इंच हमारा मार्जिन में चला जाएगा। और उसके बाद में मैं साढ़े सात इंच पर एक मार्किंग कर रही हूँ। और अभी देखिए, इसको टेप को इसी तरीके से तिरछा रखते हुए हम इसमें नेक का वी शेप दे देंगे, ये देखिए इस तरीके से। और वी शेप देने के बाद देखिए, जो ये हमारे नीचे की बुकरम है, यहाँ पर हमें हाफ हाफ इंच का मार्किंग करेंगे पूरे में। तो इस तरीके से जो है हमें हाफ हाफ इंच का मार्किंग कर देना है पूरे में। तो अभी इसको जो है सीधी लाइन कर देंगे और ऊपर में भी हम जो है हमारी पट्टी में वी शेप में हाफ हाफ इंच का मार्किंग कर देंगे। तो अगर आपने मेरा cutting वाला वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से वो cutting का वीडियो देख लीजिए। बिल्कुल प्रिया मैम के मेथड से मैंने cutting का स्टिच वीडियो बताया है, तो आज मैं उसी के मेथड से आपको stitching का वीडियो भी बताऊंगी। अभी देखिए, ये हमने लाइन अप करके और अभी हम इस पट्टी को जो है कट कर देंगे। तो हमने ये हाफ इंच की पट्टी तैयार रखनी है। ये देखिए इस तरीके से हम जो इसको कट कर देंगे। अभी जो है हम ये अपने नेक का जो वी शेप है इसको भी हम कट कर देंगे। तो अभी हमने नेक का वी शेप भी कट कर दिया है। अभी हम इसको जो है सेम प्लेन कपड़े पर जो है प्रेस की मदद से चिपका दिया है मैंने, ये देखिए। और ये कपड़ा हमारा थोड़ा सा पतला था तो ये मैंने कपड़े को डबल लिया है, क्योंकि ये पट्टी हम सामने की तरफ पलटाएंगे। तो ये मैंने कपड़ा डबल लेके अभी देखिए इस कपड़े की बिल्कुल हमें बुकरम की किनारी के पास में सिलाई लगाना है, फैब्रिक के ऊपर ही हमें बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगाना है। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए, ताकि रोज़ाना मैं सिलाई सिखाने के वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आपको जो है सिलाई इजी तरीके से सिखाती हूँ मैं, तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो अभी देखिए हमने पूरी पट्टी में सिलाई लगा दिया है। अभी हम ऊपर से एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देंगे। तो ये देखिए ये हमारी दोनों पट्टियाँ इसमें जुड़ गई हैं। अभी जहाँ हमने किनारी पर सिलाई लगाया है वहाँ हम देखिए इस तरीके से लेस को उल्टा रखेंगे और बिल्कुल लेस की किनारी पर हम सिलाई लगा देंगे।
ये हम लेस को पीछे की तरफ फिर मार्जिन करते हुए ये हमारा बहुत ही प्यारा नेक का डिज़ाइन बनेगा। तो आप जो है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको ये जो है इस कुर्ती की stitching का वीडियो अच्छे से समझ में आएगा और आप भी घर बैठे आसानी से इस तरीके से कुर्ती बहुत ही परफेक्ट बना सकेंगे। तो ये देखिए, ये हम पूरे वी शेप में और नीचे में हमने लेस अटैच कर दिया है और अभी हम इस पट्टी में जो है नोचेस लगा देंगे। अभी नोचेस लगाने के बाद देखिए हम बाद में इस पट्टी को इस तरीके से पलटा देंगे। अभी जो है हम अपनी कुर्ती का फ्रंट लेंगे और हमने जो है कुर्ती को सीधा नहीं रखना है, कुर्ती के फ्रंट को उल्टा रखना है और हमें इस पट्टी को जो है उल्टी तरफ अटैच करना है, तभी हमारी पट्टी सीधी तरफ पलट के आएंगी। तो हमने उल्टी कुर्ती पर जो है पट्टी को भी उल्टा रखा है। अभी पहले जो है हम एक सेंटर में स्टिच लगाएंगे। देखिए आपने जो भी गले का, गला का शेप बनाना हो आपने पहले एक सेंटर में स्टिच लगाना है ताकि हमारा गला जो है बिल्कुल सेंटर में आए और इस, इस तरफ उस तरफ आड़ा तिरछा ना हो। तो अभी देखिए हम इस वी शेप में सिलाई लगा देंगे। तो हमें बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगाना है, हमें बिल्कुल बुकरम के बाजू में फैब्रिक के ऊपर ही सिलाई लगाना है इस तरीके से। ये देखिए, और हमने जो है कुर्ती के पार्ट को उल्टा रखा है क्योंकि हम इस पट्टी को सामने पलटाएंगे। अगर हमने ये गले की पट्टी पीछे ही रखनी है तो हमें जो है कुर्ती के पार्ट को सीधा रखना है और अगर पट्टी सामने की तरफ पलटानी है तो हमें कुर्ती के पार्ट को उल्टा रखना है। अभी देखिए हम गले का मार्जिन कट करते हुए इसमें नोचिस लगा देंगे। तो अभी देखिए यह हम इस कुर्ती को राइट साइड में टर्न करेंगे। ये देखिए, तो ये हमारी जो है पट्टी सीधे साइड में आ जाएंगी। तो अभी हम इस पट्टी पर अच्छे से प्रेस कर देते हैं, इसके मार्जिन को भी पीछे करते हुए। ये देखिए इस तरीके से हमने पूरे मार्जिन को जो है पीछे कर लेना है और अच्छे से प्रेस लगा देना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से प्रेस भी लगा दिया है और ये हमारी पट्टी कितनी फिनिशिंग से दिख रही है। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से। अभी जो है ना हम इसकी बिल्कुल किनारी पर जो है सिलाई लगा देंगे पूरे में इस तरीके से। तो हमने जो है लेस के ऊपर सिलाई नहीं लगाना है, बिल्कुल लेस के बाजू में सिलाई लगाना है। और हमें जो है धागा सेम मैचिंग का लेना है, ये जो रंग की हमारी पट्टी है तभी हमारे डिज़ाइन में जो है फिनिशिंग आएंगी। और देखिए नीचे की तरफ भी हमने कॉर्नर से अच्छे से सिलाई लगा लेना है। तो ये मैं आपको बहुत ही फिनिशिंग से जो है गला बनाना बता रही हूँ और ये कुर्ती की stitching बता रही हूँ बिल्कुल Raja Rani coaching स्टाइल में। तो अगर आपको ये रोज़ाना इस तरीके के वीडियो देखने हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। अभी देखिए हम कुर्ती का बैक पार्ट लेंगे और अभी हम बैक नेक की भी cutting करेंगे। तो बैक नेक की जो है मैं चौड़ाई जो है वो साढ़े तीन इंच ले रही हूँ और इसकी लंबाई मैंने ढाई इंच लिया है। ये देखिए, अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, ढाई इंच लंबाई है और साढ़े तीन इंच की चौड़ाई है। तो अभी हम इस नेक को कट कर देंगे और अभी हम इस नेक को जो है हमारी पट्टी कट कर देंगे नेक की। ये देखिए, ताकि हमारी पट्टी पीछे से हम नेक को बनाएंगे तो हमको ये डेढ़ इंच की पट्टी कट किया है मैंने चौड़ाई में। इस तरीके से अभी हम इसको फोल्ड करेंगे, उसके बाद में हम अपने नेक पर जो है अटैच कर देंगे। तो आपने इस कुर्ती का वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना, बहुत ही कटिंग मैंने परफेक्ट तरीके से बताई है, बिल्कुल प्रिया मैडम के स्टाइल में। तो अभी देखिए हम अपने बैक नेक पर भी पट्टी अटैच कर देंगे इस तरीके से। और अभी नोचेस लगाने के बाद हम इस पट्टी का मार्जिन एक तरफ करते हुए इस पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे। ये देखिए, ये हमारी पट्टी बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। अभी देखिए हम इसको जो एक्स्ट्रा ऊपर से ये पट्टी आ रही है उसको हम कट कर देंगे। तो अभी जो ये हमने बैक टक्स की मार्किंग किया है, अभी हम जो है इसको भी स्टिच कर देंगे। तो हमें कुर्ती में बैक टक्स ज़रूर लगाने हैं, तभी हमारी कुर्ती में इतनी अच्छे से फिटिंग आएंगी। अगर आपकी कुर्ती में भी झोल आता है तो आप बैक टक्स ज़रूर लगाइए, ताकि आप अपनी कुर्ती में झोल नहीं आएगा और बहुत अच्छी फिटिंग आएंगी। अभी देखिए हम अपने शोल्डर अटैच करेंगे। तो अभी हमने बैक पार्ट पर अपने फ्रंट पार्ट को रखा है, देखिए ऐसे राइट साइड दोनों अंदर की तरफ है। और अभी देखिए हमारी बैक की पट्टी को हम ऐसे पीछे की तरफ करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से जो है हमारा शोल्डर का नेक के साइड से बहुत ही अच्छे से कवर भी हो जाएगा। मैं आपको सिलाई लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हमने शोल्डर बिल्कुल अच्छे से कवर हो गया है और ये हमारी कितनी फिनिशिंग से पट्टी तैयार हो गई है। पीछे के गले को हम जो है बाद में हेमिंग कर देंगे। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से हमारे नेक की साइड से शोल्डर कवर हो गया है। अभी हम स्लीव्स का डिज़ाइन बनाएंगे। तो हमने ये सेम प्लेन फैब्रिक की पट्टी लिया है दो इंच का, इसको हम इस तरीके से डबल करके प्रेस लगा दिया है। अभी देखिए हम उल्टी साइड में जो है अपनी लेस को रखेंगे इस तरीके से और इसके ऊपर जो है बिल्कुल किनारे पर एक सिलाई लगा देंगे। तो लेस को भी जो है हमने सीधा ही रखना है, उल्टे स्लीव्स पर हमने लेस को सीधा रखा है इस तरीके से। और अभी जो है हम बिल्कुल लेस की किनारी पर जो है पट्टी को रख के एक सिलाई लगा देंगे। जहाँ पर हमने लेस पर सिलाई लगाया था सेम हमने पट्टी रखना है लेस के ऊपर, यानी कि हमारी स्लीव्स और पट्टी के बीच में लेस है। इसी तरीके से हमें सिलाई लगा के अभी देखिए इस पट्टी को सामने की तरफ करते हुए बिल्कुल इसकी किनारी पर एक सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। तो ये हमारी जो है स्लीव्स की डिज़ाइन भी सेम हमारे नेक की डिज़ाइन से मैच करेगा ये पट्टी से।
तो वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको इस कुर्ती की कटिंग stitching कैसी लगी है। तो ऐसे ही हम दूसरी स्लीव्स भी तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने दोनों स्लीव्स तैयार कर दिए हैं। अभी हम अपने जो है कुर्ती में स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आर्म होल को मेजर तो हमने आपको cutting के टाइम ही दिखा दिया था कि परफेक्ट मेजरमेंट आया है हमारी स्लीव्स और आर्म होल का। तो अभी हम अपनी कुर्ती में जो है दोनों स्लीव्स अटैच कर देते हैं। तो ये देखिए हमने स्लीव्स अटैच कर दिए हैं और ये बिल्कुल परफेक्ट स्लीव्स आई हैं। और इसी तरीके से हमने जो है दूसरी स्लीव्स भी अटैच कर दी हैं। देखिए दूसरे साइड की भी ये मैंने दोनों साइड की स्लीव्स अटैच कर दिया है और बहुत ही परफेक्ट हमारी स्लीव्स बन के आई है। और अभी देखिए हम जो है कुर्ती की साइड फिटिंग लगाएंगे। तो हमने कुर्ती को उल्टा करके जहाँ हमने जो है फिटिंग का मार्किंग किया है वहाँ पर हमें हिप्स तक सिलाई लगा देना है। तो देखिए इस तरीके से हमने जो है सिलाई लगा लेना है। तो रोज़ाना सिलाई सीखना है तो मेरे चैनल पर बने रहिए और बहुत ही आसान तरीके से आप घर बैठे जो है सिलाई सीख सकते हैं। और मैं आपके लिए ट्रेंडिंग बहुत ही वीडियो लाती हूँ डिज़ाइन के। तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में स्लीव्स और नेक डिज़ाइन और ट्राउज़र की बॉटम के डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत से अवेलेबल है, तो आप ज़रूर देखिएगा। तो अभी देखिए हमने दोनों साइड सिलाई लगा दिया है। अभी हम कुर्ती को सीधा करेंगे। ये देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारी कुर्ती दिख रही है। अभी हम जो है इसके साइड चाक को जो है फोल्ड कर देंगे। तो देखिए जितना हमारा मार्जिन आ रहा है साइड का, उसके हिसाब से हमें साइड के कट को फोल्ड कर देना है। बिल्कुल अच्छे से जो है हमें कॉर्नर बिठाते हुए। ये देखिए ये हमारे अभी देखना कितने फिनिशिंग से हमारे चाक भी पलट के आए हैं। अभी ऐसे ही हम दूसरे साइड के भी चाक पलट लेंगे और नीचे की साइड से भी हम एक बारीक फोल्ड करके, ये देखिए हमने आपको कुर्ती का फाइनल लुक दिखाया है। अभी हम इस कुर्ती के बीच में जो है वो बटन अटैच करेंगे और हमने बैक टक्स भी देखिए कितने अच्छे से लगाए हैं। और ये हमारे कुर्ती का फाइनल लुक। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल पर बने रहिए और रोज़ाना बहुत ही आसान तरीके से सिलाई सीखिए। ये मैंने बिल्कुल Raja Rani coaching स्टाइल में आपको cutting stitching बताई है कुर्ती की, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.